ये जो सेक्सुअल वीडियोस देखने की हमारी आदत है, जिनमें सेक्स को भिन्न भिन्न रूपों में दिखाया जाता है, ये जब एक एडिक्शन बन जाती है, जब पूरे दिन दिमाग में आपके यही सब चीज़ें चलती रहती हैं, आप अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाते। पूरे दिन मन करता है कि इसी तरीके की वीडियोस देखो, उसे कहते हैं PORN ADDICTION. जैसे अलग अलग तरीके के एडिक्शंस होते हैं, कोई भी चीज़ जो हमें प्लेजर देती है, इंस्टेंट हाई देती है, चाहे वो अल्कोहल हो, ड्रग्स हो, कोई खाने की ही चीज़ क्यों ना हो, या और कुछ भी हो, जो चीज़ हमें हाई देती है, हमें एकदम से बहुत अच्छा महसूस करवाती है, जब हमें बार बार उस चीज़ की जरूरत पड़ने लगती है, उसे हम एडिक्शन कहते हैं। और PORN ADDICTION भी इसी तरीके का एक एडिक्शन है। तो दोस्तों, आज मैं आपको कुछ टेक्निक्स बताऊंगा, कुछ तरीके बताऊंगा, उनको अगर आप फॉलो करोगे तो इस तरीके के एडिक्शन बहुत हद तक कम हो जाएंगे और आप एक नॉर्मल लाइफ में वापस आ जाओगे, लाइफ को नॉर्मली अच्छे से जी पाओगे। दोस्तों, सबसे पहली चीज है, आपको ये रियलाइज करना पड़ेगा, अपने आप को समझाना पड़ेगा कि जो पॉर्न की दुनिया है, जहां आपकी फैंटेसीज को रियल तरीके से दिखाया जाता है, ये एक ड्रीम वर्ल्ड है, ये रियलिटी से बिल्कुल अलग है। रियलिटी ऐसी नहीं होती, रियलिटी बहुत सिंपल होती है। रियल लाइफ का रोमांस भी सिंपल होता है, इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं होता। जो मेकअप कर करके, फिल्टर कर करके लोग दिखाए जाते हैं, असली लाइफ में ऐसे लोग भी नहीं होते। तो अगर आप इस लाइफ से बहुत ज्यादा फैसिनेटेड हो जाओगे, सिर्फ पॉर्न की सेक्स लाइफ में ही मजा आने लगेगा, तो आप अपनी नॉर्मल लाइफ को एंजॉय नहीं कर पाओगे। जो नॉर्मल रोमांटिक लाइफ होगी, आपकी सेक्स लाइफ होगी, उसको आप एंजॉय नहीं कर पाओगे। सिंपल शब्दों में बोलूं तो आपके अंदर कमजोरी आ जाएगी। नॉर्मल रोमांस या नॉर्मल सेक्स आपको प्लेजर ही नहीं दे पाएगा, जो कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन जाएगी आपके लिए। इस फैक्ट को रियलाइज करना बहुत जरूरी है। दोस्तों, अगली रियलाइजेशन है, लगातार पॉर्न देखने से, सुबह शाम पॉर्न देखने से, हर खाली टाइम में पॉर्न देखने से आपकी लाइफ के जो भी पैशन है, इंपॉर्टेंट गोल्स हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, जो भी जरूरी चीजें हैं, उनकी इंपॉर्टेंस खत्म हो जाएगी। आप उनको वैल्यू देना बंद कर दोगे, वो साइडलाइन हो जाएंगे। और ये इतना खतरनाक है कि आप अपना रास्ता भटक जाओगे और धीरे-धीरे वक्त आपके हाथ से निकल जाएगा और बाद में आप सिर्फ रिग्रेट करते रहोगे कि मैंने इस पॉर्न के चक्कर में अपना क्रूशियल टाइम वेस्ट कर दिया, आप सालों साल में रिकवर नहीं कर पाऊंगा। तो बेसिकली ये पॉर्न टाइप की जो चीजें होती है, ये intelligence killer, knowledge killer, passion killer होते हैं। इस बात को ध्यान करना, इस बात को समझना बहुत जरूरी है। दोस्तों, अगली बात मैं हर इंसान को बोलता हूं जो भी परेशान है, डिप्रेस्ड है, स्ट्रेस्ड है या एडिक्शन में है, अपने आप को खाली टाइम मत दो।
जब भी इंसान का दिमाग खाली होता है वो उल्टी सीधी चीजों में चलने लगता है, जैसे पॉर्न है, एडिक्शन है, ओवर थिंकिंग है, कोई भी नेगेटिविटी होगी वो आपके दिमाग को कैप्चर कर लेगी अगर आप अपना दिमाग खाली छोड़ोगे, खासकर जिसको ये समस्या है। तो अगर आपको ऐसी कोई समस्या है, अपने आप को खाली टाइम बिल्कुल भी मत दो, टाइम गैप्स को फिलर से फिल कर लो। उसमें एंटरटेनमेंट भी हो सकता है, कोई वीडियो देख ली, कोई अपना फेवरेट शो देख लिया, कॉमेडी वीडियो देख ली, मूवी देख ली, कोई हॉबी परस्यू कर लिया, आपको पेंटिंग का शौक है, राइटिंग का शौक है, रीडिंग का शौक है, घूमने का शौक है, जिम का शौक है, खाली टाइम में ऐसी एक्टिविटीज परस्यू कर ली। वरना सबसे बढ़िया, अगर आप पढ़ाई के लिए पैशनेट हो, career के लिए पैशनेट हो, तो अपना सारा टाइम career को दे दो। कोई पार्ट टाइम काम चालू कर लो, जॉब कर रहे हो साथ में स्टॉक ट्रेडिंग चालू कर लो, कोई नया कोर्स सीख लो, स्किल एडिशन कर लो। खाली टाइम अपने आप को मत दो जो आपका दिमाग इन चीजों में चले। दोस्तों अगली चीज है, आपको रियलाइज करना जरूरी है कि जो पॉर्न से आपको प्लेजर मिल रहा है, जो सुख की अनुभूति हो रही है, जो अच्छा लग रहा है, वो सिर्फ टेम्परेरी प्लेजर है। और जो भी टेम्परेरी प्लेजर होते हैं वो लॉन्ग टर्म में आपकी हैप्पीनेस को खत्म करते हैं, कम करते हैं, क्योंकि आप नॉर्मल लाइफ में खुशी को महसूस नहीं कर पाते। आपको खुश होने के लिए उस प्लेजर की अनुभूति करना जरूरी बन जाता है। पॉर्न नहीं देखोगे तो लाइफ उदास बन जाएगी और पॉर्न देखोगे तो लगेगा लाइफ नॉर्मल है, लाइफ अच्छी तो लगेगी नहीं। तो जो भी इस तरीके की चीजें हैं उनको बार-बार देखने से, बार-बार इस्तेमाल करने से आपकी लाइफ नीरस बन जाएगी, बेकार बन जाएगी। दोस्तों अगली बात है जो पॉर्न की रियलिटी है। आप पॉर्न क्यों देखते हो? सेक्सुअल प्लेजर के लिए, सेक्स की फीलिंग को फील करने के लिए, मास्टरबेशन के लिए, सेक्सुअल ग्रेटिफिकेशन के लिए आप पॉर्न देखते हो। तो मेन मकसद है सेक्स। तो दोस्तों आपको ये समझना बहुत जरूरी है कि सेक्स इंसान की लाइफ का एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो सकता है, लेकिन लाइफ नहीं है। लाइफ का टेन परसेंट पार्ट तो हो सकता है या पांच परसेंट पार्ट तो हो सकता है, लेकिन सौ परसेंट पार्ट नहीं हो सकता। अगर आपने सेक्स को सौ परसेंट पार्ट बना लिया तो लाइफ बर्बाद हो जाएगी। एक बार इमेजिन करो कि एक कप में, एक सौ एम एल के कप में अगर आप नब्बे एम एल कॉफी डाल लो और बाकी पांच एम एल दूध और पांच एम एल चीनी डालोगे तो क्या कॉफी बन जाएगी? कॉफी अच्छी चीज है, उसकी मात्रा लेकिन आपने इतनी कर दी कि और कुछ बचा ही नहीं, तो कॉफी नहीं बन पाएगी। इसी तरीके से लाइफ में अगर आप सिर्फ सेक्स को भर लोगे, सिर्फ सेक्स ही सेक्स आपको नजर आ रहा है, तो लाइफ बर्बाद है दोस्तों। इस बात को रियलाइज करो, समझो, अपनाओ। दोस्तों जिन लोगों को भी एडिक्शन हो जाते हैं ना, जैसे PORN ADDICTION है, टाइम निकाल निकाल के पॉर्न देखेंगे, पूरे दिन पॉर्न देख सकते हैं, ये एक पॉजिटिव चीज का इंडिकेटर है कि आपके अंदर बहुत ज्यादा कैपेसिटी है, बहुत ज्यादा एनर्जी है, बहुत ज्यादा पैशन छुपा हुआ है जो इस जगह वेस्ट हो रहा है। इसका मतलब है कि लाइफ में आप कोई बहुत बड़ा गोल बना सकते हो, नॉर्मल लाइफ से हटके कोई गोल बना सकते हो और उसके लिए मेहनत कर सकते हो। तो दोस्तों एक बड़ा विजन बनाओ, एक बड़ा गोल डेवलप करो, लाइफ में कुछ करना है, आगे बढ़ना है, बहुत सक्सेसफुल होना है, उसके लिए मेहनत करो।
जैसे पॉर्न देखना चाहते हो वैसे उसके लिए मेहनत करना शुरू कर दो। सुबह, शाम, दोपहर, रात मेहनत करो, निश्चिंत ही सक्सेस को पालोगे, बहुत आगे बढ़ जाओगे और दिमाग भी इन चीजों से हटके किसी पॉजिटिव चीज में लग जाएगा। जैसे आज सेक्स या पॉर्न आपको मोटिवेट कर रहा है टाइम बर्बाद करने के लिए या ऐसी चीजें देखने के लिए, वैसे ही वो गोल आपको मोटिवेट करेगा मेहनत करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए, इंप्रूव करने के लिए। तो आपके अंदर ही एनर्जी है, एक पैशन है जो गलत चीज में चल रहा है, उसको सही डायरेक्शन दो, चैनलाइज करो। दोस्तों, जब भी इंसान को कोई भी एडिक्शन छोड़ना होता है ना, हर दिन में एक टाइम गैप डेवलप करो। सुबह 6 से 10, रात को 10 से 12, इस तरीके से टाइम गैप्स डेवलप करो, आइडेंटिफाई करो। उस समय आपने ये चीज नहीं करनी, पॉर्न बिल्कुल भी नहीं देखना। पहले दिन से ही अगर आप सोच लोगे कि मैं पॉर्न बिल्कुल ही ना देखूं तो ऐसा नहीं हो पाएगा, आप और ज्यादा देखने लगोगे, आप उसकी तरफ और ज्यादा खींचे चले जाओगे। तो थोड़े थोड़े टाइम गैप्स डेवलप करो। शुरू शुरू में दिन में 3-4 घंटे फिक्स कर लो किसी तरह, जब आपने पॉर्न बिल्कुल नहीं देखनी, बहुत ज्यादा टफ नहीं है, कर पाओगे। धीरे धीरे टाइम की फ्रीक्वेंसी को बढ़ाना है और एक ऐसे पॉइंट पे लेके आना है जब आप पॉर्न देखना छोड़ दो, लेकिन स्लोली स्टेप बाय स्टेप चलोगे तो ये एडिक्शन छूट जाएगा। दोस्तों, अक्सर ऐसी चीजें जो होती है ना पॉर्न टाइप की, यह हमें रात को बहुत फैसिनेट करती है, जब हम अपने सारे काम निपटा लेते हैं, सोने का टाइम होता है, खाली टाइम होता है, दिमाग थोड़ा सा खाली होता है, तो इन चीजों में दिमाग चलने लगता है। ये टाइम बड़ा क्रूशल है, जो रात को 9 से 12 का टाइम होता है ना, बड़ा क्रूशल है। इस टाइम में किसी तरह पॉर्न को अवॉइड करना है। इस टाइम में बिल्कुल भी पॉर्न नहीं देखनी और अपने आप को बिजी रखना है, ऐसे काम करना है जिनसे आपको नींद आ जाए, मन लग जाए और अच्छा महसूस हो। जो प्लेजर पॉर्न से महसूस होता ना, चाहे उतना नहीं, उससे थोड़ा सा 19 प्लेजर मिले और चीजों से उसको लो। जैसे कि अपना फेवरेट शो देख लिया, कोई कॉमेडी सीरीज देख ली या कॉमेडी क्लिप्स देख ली, कोई बहुत इंटरेस्टिंग किताब पढ़ ली, कोई बहुत अच्छा म्यूजिक सुन लिया, और कुछ नहीं तो फोन पे गेम खेल लो, एक छोटी सी वॉक पे हुआ हो, खाना भी हजम हो जाएगा, अपनी लाइफ की कुछ मेमोरीज को याद कर लो, अपने आप को अच्छी चीजों में एंगेज करो इस टाइम पे, जो बहुत ही क्रूशल टाइम है, इस टाइम पे पॉर्न देखना अवॉइड करना है। जो टाइम फ्रेम वाला पॉइंट बताया था वो अलग है, लेकिन ये जो रात का टाइम है बड़ा क्रूशल है, इसका अलग से ध्यान रखना है, जो जस्ट सोने से पहले आपका टाइम होता है। दोस्तों, हर सुबह उठ के अपने आप को सबसे पहले ये बोलो, ये जो पॉर्न है, ये जो मेरा एडिक्शन है, सबसे पहले तो अपने आप को बताओ कि मैं एडिक्टेड हूं, और फिर अपने आप को बोलो ये जो मेरा एडिक्शन है मेरा जीवन बर्बाद कर देगा, मुझे किसी दिन का नहीं छोड़ेगा, ना सेक्स में प्लेजर आएगा, ना लाइफ में प्लेजर आएगा, गोल से भटक जाऊंगा, जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। एक जिंदगी मिलती है, इसको बर्बाद नहीं करना, स्ट्रांग बनना है और इस चीज से आगे बढ़ना है। रोज सुबह अपने आप को ये बात समझाओ।
जब पूरे दिन आपको इस बात का एहसास होगा तो अपने आप पॉर्न देखने की फ्रीक्वेंसी घट जाएगी। आपको बहुत ज़्यादा गिल्ट होगा जब भी आप पॉर्न देखोगे। दोस्तों, आपके कुछ संगी साथी, कुछ दोस्त ऐसे होंगे जो पॉर्न देखते हैं या कोई भी गलत काम करते हैं। अब चूंकि पॉर्न की बात हो रही है तो आपके कुछ ऐसे दोस्त होंगे जो पॉर्न देखना आपको इनकरेज करते होंगे, आपको वीडियोस फॉरवर्ड करते होंगे। ऐसे दोस्तों की कंपनी से अलग हो जाना है। इनका काम होता है अपने दोस्तों को बर्बाद करना। खुद तो ये बर्बाद है ही, हो सकता है बर्बाद ना भी हो, आपको बर्बाद कर देंगे और लाइफ में आगे बढ़ जाएंगे। अपनी कंपनी को सही करो, सही लोगों के साथ रहो, वरना अकेले रहो। गलत लोगों की कंपनी को बिल्कुल एलिमिनेट कर दो दोस्तों, क्योंकि वो आपको रेगुलर फोर्स करते रहेंगे, मोटिवेट करते रहेंगे, अपनी आदत छोड़ने नहीं देंगे। दोस्तों, एक बहुत ज़रूरी चीज़ है अपनी आइडेंटिटी को, अपनी सेल्फ एस्टीम को स्ट्रांग बनाना, अपनी पर्सनैलिटी को स्ट्रांग बनाना। मेरी लाइफ इंपॉर्टेंट है, मेरी लाइफ इन छोटे छोटे प्लेजर से बहुत ऊपर है, मेरी लाइफ में बहुत कुछ है, फैमिली भी है, गोल्स भी है, career भी है, मेरी रूटीन लाइफ भी है। मुझे अपने आप को बर्बाद नहीं करना, मुझे इन सब चीज़ों से ऊपर उठना है। अपनी लाइफ को रिस्पेक्ट करना सीखो दोस्तों। जिस दिन आप अपनी लाइफ को रिस्पेक्ट करोगे ना, इंपॉर्टेंट समझ लोगे, उस दिन इन घटिया चीज़ों से आप अपने आप ही ऊपर उठ जाओगे। दोस्तों, जब आप ये कुछ स्टेप्स फॉलो कर लो, कुछ फर्क पड़ जाए, पॉर्न देखना थोड़ा सा कम हो जाए, तब आपने अपने साथ एक गेम खेलना है, एक चैलेंज वाला गेम। अपने आप को चैलेंज दो कि मैं अगले दो दिन तक पॉर्न बिल्कुल नहीं देखूंगा। अगर सक्सेसफुल हो गया तो अपने आप को कोई गिफ्ट दो। फिर एक हफ्ते पे ले आओ, एक हफ्ते तक पॉर्न नहीं देखूंगा और नहीं देखी तो अपने आप को एक गिफ्ट दूंगा, जो भी चीज पसंद हो, कोई खाने की चीज हो, कोई एक्सेसरी हो, कोई भी चीज हो, अपने आप को गिफ्ट देना। अपने दिमाग को टेम करो, इस तरीके से टाइम की फ्रीक्वेंसी को बढ़ाओ, एक चैलेंज की तरह इसको लो। हमारे दिमाग को आदत होती है चैलेंजेस को आसानी से एक्सेप्ट करने की, तो अपने आप को चैलेंज दो। और जब टाइम गैप्स बढ़ जाएंगे, आप एक दो हफ्ते बिना पॉर्न के रह लोगे तो मतलब आपका एडिक्शन खत्म हो गया है या खत्म होने वाला है। तो दोस्तों, ये कुछ बहुत जनरल पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं, इनको सुनना, समझना, इनमें से कुछ भी पॉइंट्स, थोड़े बहुत भी पॉइंट्स अपने जीवन में अपना लिए तो आपके बहुत काम आएंगे। और सबसे ज़रूरी चीज़ है एक स्टार्ट करना, एक एम बनाना। आपको एम बनाना है कि मुझे पॉर्न नहीं देखना, इस पॉर्न के जंजाल से बचना है। सबसे पहले ये एम बनाओ, फिर आगे बढ़ो। अगर एम बना लिया तो मेहनत करके इससे छुटकारा पा भी लोगे। All the best.